Hello everyone, welcome to learnmathuniquely. आज हम gunankhand कैसे ज्ञात करते हैं आज के वीडियो में हम सीखेंगे, तो वीडियो अंत तक देखिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं।
हैं।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा six A square minus thirty six A square B, ठीक है। इसका हमें gunankhand ज्ञात करना है। यहाँ पे छः है, छः को हम क्या लिख सकते हैं, छः को हम एक गुना छः लिख सकते हैं, तो हम लिखेंगे एक गुना छः ए स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पर ए स्क्वायर है मतलब ए का पावर दो है, ए का घात दो है। जब भी ए का घात दो हो या ए का घात पाँच हो, चार हो, तो उसे हम ऐसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पर है ए का घात दो, तो ए का घात दो को हम लिखेंगे गुना ए गुना ए, ठीक है। यहाँ पर माइनस है, माइनस थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, थर्टी सिक्स को हम सिक्स गुना सिक्स लिख सकते हैं, तो हम लिखेंगे सिक्स गुना सिक्स, छः गुना छः छत्तीस होता है, हमें पता है। ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर मतलब ए का घात दो, तो हम लिखेंगे गुना ए गुना ए, और यहाँ पर बी है गुना बी गुना बी, ठीक है। अब आप देखिए इन सारे में से आप कॉमन क्या कर सकते हैं, यहाँ पर छः है और यहाँ भी छः है, यहाँ पर एक छः है और यहाँ पर दो छः है, तो हम एक छः कॉमन कर लेते हैं। हम एक छः यहाँ पर लिख दिए, ठीक है। यहाँ पर दो ए है और यहाँ पर भी दो ए है, तो हम दो ए कॉमन कर सकते हैं, गुना ए गुना ए हमने कॉमन कर लिया। अब कोष्ठ में इन सारे में से हमने इतना कॉमन कर लिया, इसमें से हमने इतना कॉमन किया, तो यहाँ क्या बचा, छः गुना ए गुना ए, हमने इतना कॉमन कर लिया, तो यहाँ पर एक बचा एक, ठीक है। माइनस इन इसमें से हमने इतना कॉमन किया था, छः एक छः एक छः हमने कॉमन किया है और दो ए हमने कॉमन किया है, एक छः हमने कॉमन कर लिया और दो ए हमने कॉमन कर लिया, तो क्या बचा, एक छः बचा, छः गुना बी बचा गुना बी। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, छः छः ए गुना ए है, उसे हम ए स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। कोष्ठ में एक माइनस छः गुना बी है, तो इसे हम सिक्स बी, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। देखिए हमने क्या पढ़ा, six A square minus thirty six A square B है, इसका हमें gunankhand ज्ञात करना है, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे छः है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर नंबर है छः, छः को हम क्या लिख सकते हैं, एक गुना छः हम लिख सकते हैं, तो हमने लिख दिया ए स्क्वायर है मतलब ए का घात दो, ए का पावर दो है, तो इसे हम ए गुना ए लिख सकते हैं, ठीक है। माइनस, माइनस का साइन था, माइनस हमने लिखा, छत्तीस है, छत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स गुना सिक्स, ठीक है, सिक्स गुना सिक्स लिख सकते हैं। ए स्क्वायर है मतलब ए गुना ए और बी है तो गुना बी हमने लिख दिया। अब इन सारे में से हमने कुछ कॉमन किया है, यहाँ पर एक छः है और यहाँ पर दो छः है, तो हमने इन सारे में से एक छः कॉमन कर लिया।
देखिए।
यहाँ पर दो ए है और यहाँ भी दो ए है, तो हमने दो ए कॉमन कर लिया। हमने इतना कॉमन कर लिया तो क्या बचा, यहाँ पर एक बचा, एक हमने लिखा, माइनस, माइनस का साइन, हमने सिक्स गुना ए गुना ए कॉमन किया तो एक छः हमने कॉमन किया तो एक छः कैंसिल हो गया, दो ए हमने कॉमन किया, दो ए हमारा कैंसिल हो गया, तो क्या बचा, एक छः और बी बचा, छः गुना बी हमने लिख दिया सिक्स ए स्क्वायर कोष्ठ में वन माइनस सिक्स बी, ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन है हमारा A x cube, A x cube plus B x square plus six x. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स का पावर तीन है, मतलब एक्स का घात तीन है, यहाँ पर x का पावर दो है, मतलब x का घात दो है, और यहाँ पर x का पावर एक है, यहाँ पर एक छुपा हुआ है, ठीक है। तो हमें इन सारे में से कुछ कॉमन करना है। यहाँ पर a, b और c है, ये तो हम कॉमन कर नहीं सकते हैं, लेकिन इनमें से कुछ कॉमन, यहाँ पर तीन एक्स है, यहाँ पर दो एक्स है, यहाँ पर एक एक्स है, हमें इन सारे में से x को कॉमन करना होगा। लेकिन यहाँ पर तो तीन एक्स है, यहाँ दो है और यहाँ एक है, तो हमें ये हमेशा याद रखना है, हमें सबसे कम वाले x के नंबर को कॉमन करना है। तो सबसे कम क्या है, एक एक्स है, तो हम एक एक्स कॉमन कर लेते हैं। तो एक्स हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ क्या बचा, ए, एक्स का पावर क्या है, तीन है, और यहाँ पर एक्स का पावर क्या है, एक है। हमने एक एक्स कॉमन किया तो यहाँ पर क्या बचा, एक्स का पावर दो बचा, प्लस यहाँ पर बी एक्स स्क्वायर है, बी हम लिखेंगे बी, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, इसमें से हम एक एक्स कॉमन करते हैं तो एक एक्स बचेगा प्लस सी, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल learnmathuniquely को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। Thank you.